पाप किसको लगा? काशी में प्रताप मुकुट नाम का राजा राज्य करता था. उसके वजर मुकुट नाम का एक बेटा था. एक दिन राजकुमार दीवान के लड़के को साथ लेकर शिकार खेलने जंगल गया. घूमते घूमते उन्हें तालाब मिला. उसके पानी में कमल खिले थे और हंस किलोल कर रहे थे. किनारों पर घने पेड थे, जिन पर पक्षी चह चहा रहे थे. दोनों मितर वहां रुक गये और तालाब के पानी में हाथ मुह धोकर उपर महादेव के मंदिर पर गए. खोड़ों को उन्होंने मंदिर के बाहर बांध दिया. वो मंदिर में दर्शन करके बाहर आये. तो देखते क्या हैं कि तालाब के किनारे राजकुमारी अपनी सहेलियों के साथ सनान करने आई है. दीवान का लड़का तो वहीं एक पेड के नीचे बैठा रहा पर राजकुमार से न रहा गया वह आगे बढ़ गया राजकुमारी ने उसकी और देखा तो वह उस पर मोहित हो गया राजकुमारी भी उसकी तरफ देखती रही फिर उसने किया क्या कि जूडे में से कमल का फूल निकाला, कान से लगाया, दांट से कुत्रा, पैर के नीचे दबाया और फिर छाती से लगा, अपनी सक्षियों के साथ चली गई उसके जाने पर राजकुमार निराश हो अपने मित्र के पास आया, और सब हाल सुना कर बोला, मैं इस राजकुमारी के बिना नहीं रह सकता, पर मुझे न तो उसका नाम मालूम है, न ठिकाना, वह कैसे मिलेगी, दिवान के लड़के ने कहा, राजकुमार आप इतना नहीं, वह सब कुछ बता गई है, राजकुमार ने पूछा, कैसे, वह बोला, उसने कमल का फूल सिर से उतार कर कानों से लगाया, तो उसने बताया कि मैं करनाटक की रहने वाली हूँ, दात से कुतरा तो उसका मतलब था कि मैं दंतबार राजा की बेटी हूँ, पाव से नाटक देश में ले चलो, दोनों मित्र वहां से चल दिये, घूमते फिरते, सैर करते, दोनों कई दिन बाद वहां पहुँचे, राजा के महल के पास गए, तो एक बुडिया अपने द्वार पर बैठी चर्खा कातती मिली, उसके पास जाकर दोनों घोडों से उतर पड़े और बोले, माई, हम सौधागर है, हमारा सामान पीछे आ रहा है, हमें रहने को थोड़ी जगा दे दो, उनकी शकल सूरत देखकर और बात सुनकर बुडिया के मन में ममता उमड आई, बोली, बेटा, तुम्हारा घर है, जब तक जी में आए रहो, दोनों वहीं ठैर गए, द मैं राजा की बेडी पहमावती की धाय थी, बुड़ी हो जाने से अब घर में रहती हूँ, राजा खाने पीने को दे देता है, दिन में एक बार राजकुमारी को देखने महल में जाती हूँ, राजकुमार ने बुडिया को कुछ धन दिया और कहा, माई, कल तुम वहाँ ज पुडिया ने घर आकर सब हाल राजकुमार को कह सुनाया, राजकुमार हक्का बक्का रह गया, तब उसके मितर ने कहा, राजकुमार आप खबराएं नहीं, उसकी बातों को समझें, उसने देसों उंगलियां सफेद चंदन में मारी, इससे उसका मतलब यह है कि अभी दस र दस दिन के बाद बुडिया ने फिर राजकुमारी को खबर दी, तो इस बार उसने कैसर के रंग में तीन उंगलियां डुबो कर उसके मुहा पर मारी, और कहा, फाग यहां से, बुडिया ने आकर सारी बात सुना दी, राजकुमार शोक से व्याकुल हो गया, दीवान के जाजकुमारी ने उसे फतकार कर पच्चिम की खिड्की से बाहर निकाल दिया। उसने आकर राजकुमार को बता दिया। सुनकर दीवान का लड़का बोला, मित्तर। उसने आज rath को तुम्हें उस खिड्की की राह बुलाया है। मारे खुशी के राजकुमार उचल पड़ा समय आने पर उसने बुड़िया की पोशाक पहनी इत्तर लगाया हतियार बांदे दुपहरा तबीपडर महल में जाप पहुंचा और खिड़की में से होकर अंदर पहुंच गया राजकुमारी वहां टैयार खड़ी थी वहों उसे भीतर लेगी अंदर के हाल देकर राजकुमार की आंग खुल गई एक से एक बढ़कर चीजन थी राद भर राजकुमार राजकुमारी के साथ रहा जैसे ही दिन निकलने को आया कि राजकुमारी ने राजकुमार को छिपा दिया और राथ होने पर फिर बाहर निकाल लिया अचाना के दिन बीक दिन राजकुमार को अपने मित्र क्यादाई उसे चिंता होई किपता नहीं उसका क्या हुआ होगा उदास देखकर राजकुमारी ने कारण पूछा तो उसने बता दिया बोला वहम्या बड़ा प्यारा दोस्त है बड़ा चतुर है उसकी होशियारी ही से तो तुम मुझे मिल पाई हो राजकुमारी ने कहा मैं उसके लिए बढ़िया बढ़िया भोजन बनवाती हूं तुम उसे खिला कर तसली दे कर लोट आना खाना साथ में लेकर राजकुमार अपने मित्र के पास पहुँचा वे महीने भर से मिले नहीं थे राजकुमार ने मिलने पर सारा हाल सुना कर कहा कि राजकुमारी को मैंने तुम्हारी चतुराई की सारी बाते बता दी है तब ही तो उसने ये भोजन बना कर भेजा है दीवान का लड़का सोच में पढ़ गया उसने कहा ये तुमने अच्छा नहीं किया राजकुमारी समझ गई कि जब तक मैं हूँ वह तुम्हे अपने बस में नहीं रख सकती इसलिए उसने इस खाने में जहर मिला कर भेजा है ये कहकर दीवान के लड़के ने थाली में से एक लड़ू उठा कर कुत्ते के आगे डाल दिया खाते ही कुत्ता मर गया राजकुमार को बड़ा बुरागा उसने कहा ऐसी स्त्री से भगवान बचाए मैं अब उसके पास नहीं जाऊंगा दीवान का बेटा बोला नहीं अब ऐसा उपाय करना चाहिए जिसे हम उसे घर ले चले आज रात को तुम वहां जाओ जब राजकुमारी सो जाए तो उसकी बाईन जांक पर त्रिशूल का निशान बना कर उसके गहने लेकर चले आना राजकुमार ने ऐसा ही किया उसके आने पर दीवान का बेटा उसे साथ ले योगी का भेस बना मरगट में जा बैठा और राजकुमार से कहा कि तुम ये गहने लेकर बाजार में बेचाओ कोई पकड़े तो खह देना कि मेरे गुरू के पास चलो और उसे यहां ले आना राजकुमार गहने लेकर शहर गया और महल के पास एक सुनार को उन्हें दिखाया देखते ही सुनार ने उन्हें पहचान लिया और कोतवाल के पास ले गया कोतवाल ने पूछा तो उसने कह दिया कि ये मेरे गुरू ने मुझे दिये है गुरू को भी पकड़वा लिया गया सब राजा के सामने पहुँचे राजा ने पूछा योगी महराज ये गहने आपको कहां से मिले योगी बने दीवान के बेटे ने कहा महाराज, मैं मसान में काली 14 को डाकिनी मंत सिद कर रहा था कि डाकिनी आई मैंने उसके गहने उतार लिये और उसकी बाईन जांग में त्रिशूल का निशान बना दिया इतना सुनकर राजा महल में गया और उसने रानी से कहा कि पदमावती की बाईन जांग पर देखो कि त्रिशूल का निशान तो नहीं है रानी देखा, तो था राजा को बड़ा दुख हुआ बाहर आकर वा योगी को एक ओर ले जाकर बोला महाराज, धर्मशास्तर में खोटी स्त्रियों के लिए क्या दंड है योगी ने जवाब दिया राजन, प्राह्मन, गू, स्त्री, लर्का और अपने आसरे में रहने वाले से कोई खोटा काम हो जाए तो उसे देश निकाला दे देना चाहिए यह सुनकर राजा ने पदमावती को डोली में बिठा कर जंगल में छुडवा दिया राजकुमार और दिवान का बेटा तो ताक में बैठे ही थे राजकुमारी को अखेली पाकर साथ ले अपने नगर में लोटाए और आनन्द से रहने लगे इतनी बात सुना कर बेताल बोला राजन, यह बताओ कि पाप किसको लगा है राजा ने कहा, पाप तो राजा को लगा दिवान के बेटे ने अपने स्वामी का काम किया कोतवाल ने राजा को कहना माना और राजकुमार ने अपना मनोरत सिद्ध किया राजा ने पाप किया, जो बिना विचारे उसे देश निकाला दे दिया राजा का इतना कहना था कि बेताल फिर उसी पेड़ पर जालटका राजा वापस गया और बेताल को लेकर चल दिया बेताल बोला, राजन, सुनो, एक कहानी और सुनाता हूं दोस्तों कहानी पसंद आई हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले और अपने दोस्तों से शेर जरूर करे रोजाना ऐसी ही कहानियों के लिए कहानियान Unlocked 2.0